जैसे ही मौसम बदलता है, छींकों की भरमार और नाक से पानी बहना शुरू हो जाता है। क्यों आता है ऐसे? क्या ये सिर्फ कॉमन फ्लू है, कॉमन कोल्ड है, या इसका कोई और भी कारण हो सकता है? उसका कारण ये होता है कि जब भी वो इस एलर्जेंट के कांटेक्ट में जाता है उसको ये छींकें आना शुरू हो जाती हैं। एलर्जेंट का मतलब क्या हुआ? वो चीज़ जिससे आपको एलर्जी है। अब वो ठंड भी हो सकती है, गर्मी हो सकती है, मौसम बदलना हो सकता है, घर के अंदर का धूल मिट्टी, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, पुराने गद्दे, पुराने पर्दों में जो धूल जमा हो जाती है उनके कण हो सकते हैं, कोई खाने पीने की चीज़ हो सकती है। अगर आपके घर में कुछ आप पेट एनिमल्स हैं, बिल्ली है, कुत्ता है, अगर वो आप पालते हैं तो उनके रोएँ, उनकी जो रेशेज़ होते हैं, जो बाल हैं, वो भी एलर्जी का या इस तरह की allergic rhinitis का कारण बन सकते हैं। कुछ तरह के मोल्ड्स या फफूंद भी इस तरह का कारण बनते हैं। और सबसे बड़ा कारण होता है बसंत ऋतु में जब फूल खिलते हैं, जो उन पर पोलन आते हैं, जो परागकण होते हैं और जब ये उड़ते हैं और हमारे सांस के साथ हमारी नाक के अंदर चले जाते हैं या गले के अंदर चले जाते हैं, तो फिर allergic rhinitis होता है। अब मरीज़ को लगता है कि यार ये तो शायद ये कॉमन फ्लू है, लेकिन ये allergic rhinitis है। तो कॉमन फ्लू तो तब होता है जब वायरस आता है और वो एक से दूसरे को लगता भी है, लेकिन allergic rhinitis एक से दूसरे को नहीं लगता है। ये तभी होता है जब आपको इस एलर्जेंट के नज़दीक में आते हैं या आपको इस एलर्जेंट का कॉन्टैक्ट होता है। अब धूल मिट्टी वगैरह जो होती है, अब इसका इलाज क्या है, कैसे बचें? इलाज सिंपली यही है कि आपको कारण को दूर करना होगा। तो आप इस कारण से अपने आप को बचा के रखें। आपको पता लग जाता है कि अभी सर्दी का मौसम है तो मुझे ठंडे पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, या अगर जब बसंत का मौसम है और pollen grains बहुत ज़्यादा होते हैं तो उस समय फिर अपना मुंह ढक के रखूं। हालांकि आजकल हम मास्क लगाते हैं, अच्छी बात है, तो शायद उससे भी फ़ायदा होता है। बाकी पॉल्यूशन से बहुत लोगों को allergic rhinitis होता है। और allergic rhinitis के कॉम्प्लिकेशंस क्या है कि जब बार बार एलर्जी होती है नाक के अंदर तो ये साइनस की तरफ भी इसका असर जाने लगता है, इससे साइनोसाइटिस भी डेवलप हो सकता है। गले के अंदर पीछे पोस्ट नेजल ड्रिप कहते हैं कि नाक का पानी जो आगे निकलना चाहिए क्योंकि नाक बंद होती है तो वो गले के पीछे जाता है, तो फिर वो नीचे जाके भी इन्फेक्शन कर सकता है। तो allergic rhinitis से मरीज़ बहुत परेशान होता है, बेचारा सुबह उठता है और उसको लगातार बहुत सारी छींकें आने लगती हैं। कहीं जाए, कहीं रिश्तेदारी में जाए, किसी से मिलने जाए और उसको सुबह सुबह छींकें आने लगे। और आज के समय में, कोरोना के समय में अगर किसी को एक छींक आ जाती है तो सोचो लोग किस तरह से आपकी तरफ देखते हैं। तो इसका इलाज क्या है दोस्तों? क्या इसका कोई इलाज है? इलाज है सिंपल, आप इस कारण को जिससे भी आपको एलर्जी होती है उसको दूर रखें। हालांकि डॉक्टर्स आपको कुछ एंटी एलर्जिक दवाइयाँ लेने की सलाह देते हैं, जैसे सिट्राजिन हो गया, लगरा हो गया, इस तरह की दवाइयाँ आपको देते हैं, या कुछ स्टेरॉइड्स के नेजल स्प्रेज भी देते हैं। लेकिन क्या ये परमानेंट सॉल्यूशन है? नहीं है। परमानेंट सॉल्यूशन के लिए आपको अपने शरीर से जो ब्लड के अंदर गंदगी है उसको निकालना पड़ेगा, और उसका साधन क्या है, उसका समाधान क्या है, तो आपको आना पड़ेगा फिर से नेचर की तरफ वापस। तो आपको देसी नुस्खे, देसी दवाइयाँ, यूनानी और ayurvedic जो दवाइयाँ हैं उनका इस्तेमाल करना पड़ेगा। और बहुत सारे लोगों को allergic rhinitis ठीक हो जाता है, इवन साइनोसाइटिस भी ठीक हो जाता है इन देसी नुस्खों से, मगर उसमें आपको धैर्य और सब्र रखने की ज़रूरत होती है। इसमें बड़ी सिंपल कुछ दवाइयाँ हैं, आपका जो इलाज चल रहा है वो चलाते रहिए। आपकी अंग्रेज़ी दवाइयाँ एक्यूट फेज़ के लिए काम करती है, लेकिन क्रोनिसिटी को कम करने के लिए, इस बीमारी को जड़ से ख़त्म करने के लिए आपको इन दवाइयों को इस्तेमाल करना चाहिए। इसमें एक बहुत मशहूर दवाई है इत्रिफल उस्तु खुद्दूस। ये काले रंग का एक च्यवनप्राश की तरह की दवाई होती है। इसका सात सात ग्राम सुबह शाम आप गुनगुने पानी से इस्तेमाल करें करीब डेढ़ महीना। इसके साथ एक और दवाई आप मिला लें, इत्रिफल शाहतरा, इसका पाँच पाँच ग्राम सुबह शाम लगातार इस्तेमाल करें इसी के साथ साथ करीब पैंतालीस दिनों तक। और फिर आप कुछ खून को साफ़ करने वाली दवाइयाँ लें, जिसमें शरबत मुसफ़ी खून का बड़ा रोल है, इसका दस दस एम एल सुबह शाम लें। और दो अर्क आते हैं जिसको अर्क मुंडी और अर्क चरायता के नाम से जाना जाता है। अर्क मुंडी का बीस एम एल सुबह शाम और अर्क चरायता का भी बीस एम एल सुबह शाम डॉक्टर की सलाह से लें। और अगर आपने पैंतालीस दिन ये काम कर लिया और आपने अपने आप को उन एलर्जेंट से बचा के भी रखा तो डेफिनेटली आप अपने आप को allergic rhinitis जैसी बीमारी से बचा सकते हैं और जो रोज़ की आपकी परेशानी है उससे आपको निजात मिल सकती है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद आपको ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो इसको लोगों से शेयर करें, comment करें और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबा लें सो that आपको सारे वीडियोस मेरे मिलते रहें, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियोस आपके साथ शेयर करता रहता हूं। धन्यवाद।